हुआ भाग दिखेगा हल्का सा पोल टाइप, वो जर्म पोर कहलाएगा। अगर हम जर्म पोर, अब देखो जैसे एक्साइन आपने देख लिया, अब ये दूसरी लेयर जो आती है वो इंटाइन की आती है। और इंटाइन, पहली बात तो एक्साइन जो होता है वो प्रोटेक्टिव का काम करता है और इंटाइन भी। और इंटाइन के बाद हम तीसरे लेयर पे जाएंगे तो हमको मिलेगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन, अब देखो जब पॉलिनेशन का प्रोसेस होता है, पॉलन ग्रेन पहुंच गया, उसके बाद देखिए किस तरह से ट्यूब, एक जर्म ट्यूब जनरेट हो रहा है और फिर यहाँ एक जेनेटिव न्यूक्लियस और मेल गैमेट्स पहुंच रहे हैं वहाँ पे ट्यूब न्यूक्लियस के साथ। ये मेल गैमेट पहुंच रहे हैं और मेल गैमेट पहुंच के क्या करते हैं आपको अभी देखिए एकदम क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पे कौन सा प्रोसेस होता है। जैसे देखो ये जो ब्लू कलर में दिखाया गया एक्स सेल है, उसके साइड में दो एक्सेसरी सेल है और बीच में दो पोलर न्यूक्लियाई दिखाए गए हैं और ऊपर तीन एंटीपोडल सेल दिख-, दिखाए गए हैं, एंटीपोडल न्यूक्लियस। अब यहाँ पे जैसे व्हीट और राइस के पोलन को दिखाया गया है, आप यहाँ देख सकते हैं कैसे उनका पोलन ग्रेन होता है। Loss viability with within thirty minutes of their release, मतलब कि ये जब पोलन ग्रेन रिलीज होते हैं ना अपने पोलन चैम्बर से, तो उसके थर्टी मिनट के अंदर ही ये मतलब इनकी जो कैपेसिटी होती है, जो क्षमता होती है, वो लॉस हो जाती है। और ये देखिए जो आपके लेगुमिनस फैमिली के हैं उनकी जो वायबिलिटी होती है वो करीब एक मंथ की होती है। और इस सबसे बड़ी बात है कि पोलन ग्रेन का जो यूज़ होता है, देखो पोलन बी, बी पोलन के रूप में, मतलब कि ये मधुमक्खी इसका यूज़ करते हैं ना, इनके टेबलेट्स भी आते हैं बी पोलन करके। तो ये जो होते हैं कि बड़े ही स्वास्थ्यवर्धक होते हैं, परागकण जो होते हैं ना, उनसे तरह तरह की दवाएं बनती है, ख़ासतौर से जो एथलीट्स होते हैं वो इसका यूज़ करते हैं। और इनको हम सुरक्षित रख सकते हैं पॉलन बैंक में। पॉलन बैंक में एक निश्चित टेम्परेचर होता है, उस टेम्परेचर पे हम इसको रख सकते हैं प्रयोगशाला में और फिर इसका यूज़ कर सकते हैं। कभी-कभी इसका एलर्जी भी, मतलब ये पॉलन ग्रेन एलर्जी भी उत्पन्न करते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे एलर्जी दिखाया गया है, ये क्या करते हैं कि दाने या कुछ ऐसे मतलब खुजली टाइप, तो इस तरह से ये देखिए कैरेट ग्रास है, मतलब ये गाजर घास आप देखे होंगे बहुत ज़्यादा मात्रा में भारत में मौके पे मिल रहा है। ये एलर्जी उत्पन्न करता है। कौन सी एलर्जी? एक्जिमा और डर्मेटाइटिस, ये दो टाइप की एलर्जी उत्पन्न करता है। अब फिर से हम चलते हैं मेल रिप्रोडक्टिव आर्गन पे, जिसे हम एंड्रोशियम बोलते हैं। आपने देखा था अभी एंड्रोसियम को, और एंड्रोसियम को समझ भी गए होंगे पूरी तरह से मेरे ख्याल से। एंथर और फिलामेंट में डिवाइड होता है और यही जो है आ, कहने का मतलब है कि विभिन्न डिफरेंट जो फ्लावर्स होते हैं, डिफरेंट फ्लावर में डिफरेंट कलर या डिफरेंट टाइप का आपको देखने को मिल सकता है। तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए कि उसमें तो रेड कलर का था, इसमें येलो कलर का हो गया। और बीच में आप देखो रे, ग्रीन कलर का गाइनोसियम दिखाया गया है।
गाइनोसियम जो होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। अब हम बात करेंगे फीमेल रिप्रोडक्टिव आर्गन की। तो देखिए फीमेल रिप्रोडक्टिव आर्गन जो होता है ये आपको येलो कलर में दिखाया जा रहा है। ये मोनोकार्पस गैनोसियम है, जिसमें आप देख सकते हैं कि एक ही और ये मल्टीपल पिस्टल्स है, मतलब कि बहुत से जाएँगे इसमें देखने को मिलेंगे। ये ऐसे मतलब कोन लाइक स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, बहुत से प्लांट में आपको मिल जाएगा देखने को। तो मेन पार्ट ये है, देखिए हिबिस्कस का अगर हम देखें, मतलब कि जिसे आप गुड़हल का पुष्प कहते हैं, ये फ्री पिस्टल कहलाएगा और ये सेपरेट पिस्टल कहलाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे ये स्टिग्मा और ये फ्यूज्ड पिस्टल, मतलब कि पिस्टल जो है फ्यूज़ हैं, आपको ये भी बताया गया था। स्ट्रक्चर ऑफ पिस्टल की बात अगर करें हम तो स्ट्रक्चर ऑफ पिस्टल देख सकते हैं कि यहाँ पे स्टिग्मा, स्टाइल और लास्ट में आपको ओवरी देखने को मिलेगा। मतलब कि तीन मेन पार्ट हैं, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। अब देखिए स्टिग्मा जो होता है ना, स्टिग्मा क्या काम करता है, स्टिग्मा अट्रैक्ट करता है पॉलन ग्रेन को, और स्टाइल क्या होता है, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है। और अगर बात करें तो स्टिग्मा और ओवरी को एक साथ जोड़ने का काम स्टाइल करता है, मतलब ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है ये स्टिग्मा और ओवरी को एक साथ जोड़ता है। अब स्ट्रक्चर ऑफ ओवरी की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ओवरी में जो ओवेरियन कैविटी होती है वो आप देख सकते हैं, ओवरी वाल, ओवेरियन कैविटी। और स्ट्रक्चर ऑफ एन ओवरी की बात अगर करें तो यहाँ पे ओव्यूल भी आपको देखने को मिल सकता है। देखिए ओव्यूल किस तरह से इनका अरेंजमेंट अलग-अलग टाइप से होता है, और बीच में जो इनके छोटे-छोटे पार्ट, महीन महीन पार्ट से जो जिनसे जुड़े हुए होते हैं ओव्यूल ना, उनको प्लेसेंटा बोलते हैं। देखिए प्लेसेंटेशन के आधार पे आप देख सकते हैं free control placentation, axile, marginal, parietal and basal placentation, कई टाइप के प्लेसेंटेशन भी मिलते हैं। प्लेसेंटा तो आप जानते हैं ना, वही पतला वाला पार्ट जिससे जुड़े हुए होते हैं ये। और ओव्यूल से जो है सीड का फॉर्मेशन होता है एंड ओवरी से फ्रूट का फॉर्मेशन होता है, ये तो आप जानते होंगे पहले से ही। ये एक पीच फ्रूट आपको दिखाया गया है, यहाँ आप देख सकते हो किस तरह से सीड का फॉर्मेशन हुआ है और किस तरह से फ्रूट का फॉर्मेशन हुआ है। तो ये आप देखिए long section of ovary of papaya. Papaya की अगर हम ओवरी का एक सेक्शन देखें तो आप इस तरह से देख सकते हैं पपाया फ्रूट को अगर एक काटते हैं, खाए तो होंगे ही आप लोग, तो ऐसा कुछ देखने को मिलेगा। मतलब ये जो इनका ओव्यूल है, देखिए किस तरह से अरेंजमेंट है, egg shaped body of an ovule, कैसे ये कैसा होता है, मतलब कि एग शेप्ड होता है। और अगर प्लेसेंटा की बात करें देखो प्लेसेंटेशन भी इसमें पाया जाता है और फिर फ्यूनिकल भी पाया जाता है जिससे जुड़े हुए होते हैं।
मतलब कि इसमें और भी कई स्ट्रक्चर होते हैं। हाइलम देखिए ये है, इसके पहले भी मैंने आपको बताया है, इसलिए मैं केवल बस ऐसे ही नॉर्मली रिपीट करता चल रहा हूँ, जनरल चीज़ें बताता चल रहा हूँ। और ये लेयर ऑफ इंटेगुमेंट्स हैं। इंटेगुमेंट्स मतलब जो सबसे बाहरी आवरण होता है उसे इंटेगुमेंट्स बोलते हैं, आपको बताया गया था। तो आ, ये स्ट्रक्चर ऑफ एन ओव्यूल हम दिखा रहे हैं यहाँ पे। स्ट्रक्चर ऑफ एन ओव्यूल में आप देखोगे, देखिए जूम करके दिखा रहे हैं आपको, ये माइक्रोपाइल है, मतलब कि बीजाणु द्वार है। उसी रास्ते से देखिए पॉलन ट्यूब जर्मिनेट हो रहा है और पॉलन ट्यूब जर्मिनेट होके हाँ उसी रास्ते से अभी देखो ये माइक्रोपाइल से होता हुआ पहुंचेगा वहाँ पे। मतलब यही माइक्रोपाइल जो होता है ना, ये बीजाणु द्वार हिंदी में बोलते हैं, और वहीं से ये जो पॉलन ट्यूब जनरेट होता है वो अंदर एंट्री करता है। और माइक्रोपाइल के सीध में एकदम ऊपर देखेंगे चेलेजा, फिर फेनिकल और इंटेगुमेंट्स, न्यूसिलस, इस तरह से आप सारे के सारे पार्ट यहाँ पे देख सकते हो। इससे पहले हमने डायग्राम बना के खुद भी डिस्कस किया था उसके बारे में। अब हम यहाँ पे आपको डिजिटलाइज थोड़ा सा दिखा रहे हैं। अगर हम न्यूसिलस के सेल को देखें तो उसके माइक्रोस्कोपिक व्यू में आपको कुछ इस तरह से नज़र आएगा कि न्यूसिलस कैसा होता है। कुछ ऐसा आप देख सकते हो यहाँ पे। ये देखिए, हाँ, फीमेल रिप्रोडक्टिव आर्गन या फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, जिसे ओवरी कहते हैं। इसमें megaspore mother cell, megaspore mother cell में आप देख सकते हैं न्यूसेलस देख सकते हैं, और न्यूसेलस जो होता है उसके बाद फिर megaspore mother cell inner side में होता है, मतलब कि अंदर की तरफ होता है। और ये मतलब कि लार्ज साइज में पाए जाते हैं, इसमें साइटोप्लाज्म डेंस रूप में, मतलब कि बहुत कम मात्रा में। और इन्हीं से मेगास्पोर का फॉर्मेशन होता है, मतलब कि मेगास्पोर मदर सेल से मेगास्पोर का फॉर्मेशन होता है। देखिए किस तरह से ऐसे ही डिवाइड होते चले जाते हैं, फिर मेगास्पोर बनता चला जाता है। इसमें जब मेगास्पोर टेट्राड का स्टेज आता है ना, तो बाकी जो तीन मेगास्पोर होते हैं वो डिजनरेट हो जाते हैं और केवल एक मेगास्पोर जो रहता है वो अपने आप को सर्वाइव कर पाता है। ये देखिए तीन डिजनरेट होंगे और उधर ऊपर देखिए चैलेजल एंड है, ये माइक्रोपाइलर एंड है, मतलब नीचे साइड में माइक्रोपाइलर एंड होगा और ऊपर जो होगा वो चैलेजल एंड कहलाएगा। देखिए एक जो मेगास्पोर आपका बन गया है, ये मेगास्पोर आगे चलकर, मतलब कि मेगास्पोर तो आप जानते हैं ना कि फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है और माइक्रोस्पोर जो होता है वो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। और ये फिर से आप देख सकते हो कि किस तरह से ओवरी का जो ये पार्ट है उसमें आप मेगास्पोर देख सकते हो किस तरह से डिवाइड हो रहा है। देखो सिंगल से दो न्यूक्लियाई में डेवलप हो रहा है। उसके बाद फिर अभी फिर यहाँ पे देखो टू न्यूक्लिएट एम्ब्रियो सैक, मतलब कि एम्ब्रियो सैक। फिर देखिए यहाँ पे डिवीज़न हो रहा है, दो से चार हो गया है ना। फोर न्यूक्लिएट एम्ब्रियो सैक, मतलब ये जो एम्ब्रियो सैक था वो अब देखो फोर।